हेलो गाइस, मैं हूँ क्रिस और आज जो मैं आपकी मूवी एक्सप्लेन करने जा रही हूँ जिसका नाम है Good Luck Jerry. Movie की स्टार्टिंग में हमें एक फैमिली दिखाई जाती है जिसमें दो बहनें होती है, Jerry और चेरी। इनके फादर लिट्टी चोखा बेचकर अपना घर चलाते हैं। किसी कारण इनका पूरा परिवार पंजाब चला जाता है और इनके फादर वहाँ भी लिट्टी चोखा बेचने लगते हैं और मार्केट में मोमो आने की वजह से इनका लिट्टी चोखा कोई भी खरीदने के लिए तैयार नहीं रहता। और एक दिन लिट्टी चोखा बेचते हुए Jerry की फादर की मौत हो जाती है और जाने से पहले Jerry के हाथ में वो एक नोट पकड़ा देते हैं और जिसमें लिखा था Good Luck Jerry. और इसी प्रकार हमारी Movie का नाम Good Luck Jerry पड़ा। घर की पूरी जिम्मेदारी अब माँ पर आ जाती है और माँ बेटियों को पढ़ाने के लिए मोमोज का काम स्टार्ट कर देती है। इनका एक पड़ोसी भी था जो Jerry की माँ को बहुत ज़्यादा पसंद करता था। वो इसकी माँ को मोमोज डालने में हेल्प करता है, लेकिन बेचारे मोमोज नीचे गिर जाते हैं। तभी वहाँ पर Jerry आ जाती है। Jerry अपनी माँ की हेल्प करने के लिए एक मसाज पार्लर में काम कर रही थी, जो कि इसकी माँ को पसंद नहीं था और इसे काम छोड़ने के लिए कहती है। और नाइट में फिर से तीनों माँ बेटियाँ खुशी से बात करने लगती है। अगले सीन में हमें रिंकू दिखाया जाता है, जो कि Jerry को पसंद करता है। नेचर से रिंकू काफ़ी हंसमुख मिजाज का था। तभी रिंकू एक दूल्हे को Jerry के घर में जाते हुए देखता है। तभी रिंकू देखता है कि वो दूल्हा Jerry की छोटी बहन चेरी से शादी करने के लिए वहां पर आया था। तभी इसके सास में सास आती है। तभी इनका नेबर आ जाता है इन दोनों को वहां से निकालने के लिए। अगले सीन में हमें तीनों माँ बेटियां दिखाई जाती है जो कि पानीपुरी खा रही होती है और तभी इसकी माँ के मुंह से खून निकलने लगता है। ये देखकर Jerry काफ़ी डर जाती है। Jerry अपनी माँ को डॉक्टर के पास लेकर जाती है और डॉक्टर से बात करती है। डॉक्टर डॉक्टर इन्हें बताता है कि इनकी माँ को स्टेज टू कैंसर है। इसके इलाज के लिए करीबन तीस लाख तक का खर्चा होगा। Jerry टेंशन में आ जाती है कि पहले ही पापा को खोने के बाद अब वो अपनी माँ को नहीं खोना चाहती, लेकिन ये इतने तीस लाख रुपए वो कहाँ से लाएगी। इनका पड़ोसी जो इनकी माँ को पसंद करता है वो उसे बीस हज़ार रुपये दे देता है। Jerry मसाज पार्लर की ओनर से भी हेल्प मांगती है, पर इतनी बड़ी रकम किसी के पास नहीं होती। सीन शिफ्ट होता है जिसके पीछे पुलिस पड़ी होती है, जो Jerry की वजह से नीचे गिर जाता है और तभी उसे पुलिस पकड़ लेती है। ये सब drug mafia का एक चमचा देख लेता है और जब Jerry और चेरी घर जा रहे होते हैं तभी वो चमचा बॉस को बुलाकर इनके सामने लेकर आता है और ये drug mafia इनसे कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरा आदमी पकड़ा गया और अब तुम्हें ही बिल्डिंग में से ड्रग्स लेकर आने हैं और चेरी को वो अपने पास रख लेते हैं। Jerry को मजबूरन वहाँ पर जाना पड़ता है। ड्रग्स एक टॉयलेट में रखे हुए होते हैं। Jerry ड्रग्स mafia को लाकर दे देती है और चेरी को अपने साथ घर लेकर जाती है।
यहाँ चेरी ने drug mafia के चमचे का पर्स ले लिया था, जिसमें काफ़ी सारे पैसे और माफिया का एड्रेस भी था। घर पर आती ही Jerry की माँ एक कैमरामैन को बुलाती है और तीनों का एक साथ फ़ोटो खिंचाती ताकि मरने के बाद ये फ्रेम लगा सके। पर Jerry फोटोग्राफर को वहाँ से भगा देती है और माँ को कहती है कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम्हें मरने नहीं दूँगी। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं Jerry को, जो कि drug mafia के पास आ चुकी है और माफिया से काम मांगती है ताकि वो अपनी माँ का इलाज कर सके। तभी वो drug mafia मान जाता है और उसे अगले दिन आने के लिए कहता है। इस drug mafia का नाम टिमी होता है। अगले दिन Jerry ड्रग्स लेके चली जाती है और मलिक के पास पहुंच जाती है। मलिक यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर रहता है, जिसको पुलिस से पकड़े रहने का डर हमेशा लगा रहता है, जो Jerry के फ़ोन को पॉलीथीन में रख के फिश टैंक में डाल देता है और ड्रग वाला टिफ़िन लेता है, ड्रग निकाल कर टिफ़िन वापस कर देता है और जाते जाते Jerry अपना फ़ोन लेकर जाती है। Jerry काफ़ी खुश हो जाती है और एक के बाद एक सक्सेसफुल ड्रग सप्लाई करने लगती है। ड्रग्स ड्रग पैसे से अब उसकी माँ का इलाज शुरू हो चुका था। यह सब Jerry के काम से काफ़ी खुश हो जाते हैं। एक दिन इंस्पेक्टर मसाज पार्लर में आ जाता है, जिसे देखकर Jerry डर जाती है। लेकिन इंस्पेक्टर तो सिर्फ अपनी वाइफ को लेने आया हुआ था, जो कि मसाज करवाने आई थी। Jerry पुलिस के आंखों के सामने स्मगलिंग कर रही होती है, लेकिन इनोसेंट होने के कारण कोई भी उस पर शक नहीं करता। अब Jerry घर जा रही होती है, तभी उसे बीच में रिंकू रोक लेता है, जो कि उसे प्यार करता है और उसके साथ फ्लर्ट करने लगता है। तभी Jerry रोने का नाटक करके वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि इसी गैंग का एक लड़का पुलिस को कॉल करके Jerry के बारे में इन्फॉर्म कर देता है। अब इंस्पेक्टर हर बस की चेकिंग स्टार्ट कर देता है और यहाँ Jerry भी बस के अंदर ही थी, जो पुलिस को देखकर काफ़ी डर गई थी। यहाँ Jerry जैसी ही जाने लगती है तभी एक पुलिस वाला उसे रोक लेता है और उसका बैग चेक करने लगता है। तभी टिफिन में ड्रग्स निकलते हैं। Jerry काफ़ी डर चुकी थी। वो पुलिस वाला माफिया ग्रुप से मिला हुआ था, इसीलिए वो Jerry का नाम किसी को नहीं बताता और Jerry को वापस अपनी जगह पर बिठा देता है। Jerry रोते रोते टीमी के पास आ जाती है, जहां टीमी दो लड़कों को पकड़ लेता है जिन पर उसे शक होता है। वो दोनों में से एक को गोली मार देता है जिसने पुलिस को कॉल किया था, पर उसे दूसरे लड़के पर भी शक था, इसके लिए वो उसे भी गोली मार देता है। यहाँ टीमी Jerry को काफ़ी पसंद करने लगा है। ये सब देखने के बाद Jerry काफ़ी परेशान हो जाती है। अगले ही दिन वो टीमी के पास जाती है और कहती है, मैं ये सब काम छोड़ना चाहती हूँ। तभी टीमी कहता है, ठीक है, तुम कल आकर मेरे से पैसे लेकर चले जाना। तो Jerry वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट डे Jerry बैग लेने आ जाती है और जैसे ही बैग लेकर जाने लगती है तभी टीमी उसे रोक देता है और Jerry के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करने लगता है। लेकिन Jerry टीमी को बहुत ज़्यादा मारती है और वहाँ से भाग जाती है।
और भागकर अपने घर आ जाती है। यहाँ पर टिमी के गुंडे पहले से ही आ चुके थे। यहाँ पर टिमी का चमचा Jerry के सर पे गन रख देता है और यहाँ पर टिमी Jerry को फ़ोन देता है और तभी और बड़े drug mafia को, जो कि Jerry को 100 किलो ड्रग सप्लाई करने के लिए कहता है और उसके बदले में वो उसके परिवार को ज़िंदा छोड़ने के लिए कह देता है। तो Jerry मान जाती है और सारे गुंडे Jerry के घर से चले जाते हैं। गुंडों के जाने के बाद तीनों माँ बेटियाँ रोने लगती है और डिसाइड करती है कि drug mafia mafia group को ये तीनों सबक सिखाएगी। मॉर्निंग में 100 किलो ड्रग्स उनके घर पे आ जाता है। Jerry की माँ बीमार होने का नाटक करती है और रिंकू उनकी हेल्प के लिए वहाँ पर आ जाता है। Jerry की माँ अलमारी को बेड बनाकर उसके ऊपर सो जाती है और रिंकू और उसके दोस्त अलमारी के साथ ही उनकी मम्मी को कार में रख देते हैं और हॉस्पिटल के लिए निकल जाते हैं। रिंकू को यहाँ पर ड्रग के बारे में कुछ भी पता नहीं था। सीन शिफ्ट होता है गैंग के बॉस टीमी पर, जो कि बेड रेस्ट पर होता है और उसके दद्दू टीमी के बॉस से बात कर रहे होते हैं, जो उन्हें ड्रग्स मिलने के बाद पूरी फैमिली को मार डालने का ऑर्डर दे देता है। यहाँ पर पूरी फैमिली वैन में होती है, जहाँ पर रिंकू काफ़ी ज़्यादा बोल रहा होता है और Jerry तभी उस अलमारी को खोल देती है और रिंकू ड्रग्स देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। रास्ते में इन्हें काफ़ी पुलिस वाले मिलते हैं, पर माँ बीमार होने की वजह से इन पर कोई शक नहीं करता। इनके पीछे पीछे माफिया गैंग के लोग भी रहते हैं, जो इन पर नज़र रख रहे होते हैं। रास्ते में इन्हें वो दूल्हा भी मिल जाता है जो कि चेरी को पसंद करता है। तभी इनकी वैन शेट्टी के फार्म हाउस पर पहुंच जाती है, जहां अलमारी को अंदर रख ले। सबके जाने आने के बाद शेट्टी को पता चलता है कि 10 किलो माल असली और बाकी सब नकली है। शेट्टी उसे को पकड़ के धमकी दे देता है। तभी Jerry के पास दद्दू का कॉल आता है। तभी Jerry कहती है कि माल को 50-50 हिस्सों में बांट दो, तो दद्दू भी मान जाता है। तभी दद्दू Jerry के पास आ जाता है और तभी तभी दद्दू Jerry के पास आ जाते हैं और पीछे से टिमी की वैन भी आ जाती है और ये लोग दद्दू को पकड़ लेते हैं। यहाँ पर सबसे बड़ा जो drug mafia था वो Jerry को ऑर्डर दे देता है दद्दू को मारने का। मजबूरी में Jerry को गोली चलानी पड़ती है, जिससे दद्दू वहीं पे मर जाते हैं। यहाँ drug mafia Jerry को ढाबे पर बुलाता है, पर Jerry शेट्टी से मिल जाती है और माफिया को बेवकूफ़ बना देती है और शेट्टी के लोग Jerry को अपने अड्डे पर लेकर आते हैं, जहाँ पर इन्हें पता चलता है कि ड्रग की जगह पर यहाँ पर चीनी है। शेट्टी का आदमी Jerry के बाल पकड़ लेता है और ड्रग्स का एड्रेस पूछने लगता है। Jerry एड्रेस बता देती है तो शेट्टी अकेला ही उस एड्रेस पर पहुंच जाता है जहाँ पर ड्रग्स थे। पर शेट्टी अपने आसपास देखता है तो वहाँ पर सब पर शेट्टी जब अपने आसपास देखता है तो वहाँ पर बस कुछ लड़के थे, जो शेट्टी को पकड़ लेते हैं। ये लड़के मोमोज खरीदते हैं Jerry की माँ से। सीन शिफ्ट होता है Jerry पर, जो रूम लॉक कर देती है और तीनों माँ बेटियाँ मिलकर शेट्टी के आदमी को मार देती है। और तभी वहाँ पर इंस्पेक्टर आता है, जो Jerry को कहता है कि अगर तुम drug mafia को पकड़ा देती तो मैं तुम्हें और तुम्हारे परिवार को छोड़ दूंगा। Jerry मान जाती है और पुलिस वाले सिविल ड्रेस में माफिया के इलाके में आ जाते हैं, पर माफिया के लोग पुलिस वालों को पकड़ लेते हैं और एक जगह खड़ा कर देते हैं सभी को। तभी माफिया बाहर आ जाता है, जो कि Jerry को काफ़ी मारता है और ड्रग्स देने को कहता है। तभी वहाँ पर मोमोज वाले लड़के ड्रग्स लेकर वहाँ पर आ जाते हैं। एक बंदा जैसे ही ड्रग चेक करने वाला होता है तो उसे एक गोली आकर लग जाती है। तभी हम शेट्टी को देखते हैं, जो कि गोलियां चलाते हुए आ रहा था और सभी इधर उधर बिखर जाते हैं। तभी शेट्टी ड्रग चेक करता है तो वो मैदा निकलता है और यहाँ पर सब में हाथापाई स्टार्ट हो जाती है, जिसमें drug mafia शेट्टी को गोली मार देता है और Jerry को ढूंढने लगता है। जब ये रहता है वो drug mafia को गोली मार देता है, जिससे उसकी डेथ हो जाती है। तभी टिमी का चेला Jerry को देखता है और उसे वहाँ से जाने देता है। यहाँ पर टिमी और ये सब लोग पकड़े जाते हैं। जैसे ही Jerry जाने लगती है, इंस्पेक्टर Jerry को धोखा दे देता है और उसे पुलिस स्टेशन Jerry इंस्पेक्टर को बताती है कि ड्रग्स उसके घर में है। जब आपकी पत्नी मसाज करवा रही थी तभी हमने वहाँ पर ड्रग्स रखवा दिए थे। ये सुन इंस्पेक्टर डर जाता है। ये सुन इंस्पेक्टर डर जाता है और Jerry और उसकी पूरी फैमिली को वहाँ से जाने देता है और यहीं पर हमारी Movie ख़त्म हो जाती है। ऐसी ही अपडेटेड मूवीज़ के एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और अपने दोस्तों में शेयर करना। Thank you.